नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ Grand i10 Nios की स्पोर्ट्स Varient, जो Value For Money है और सबसे ज़्यादा सेल्स इस गाड़ी की होती है। तो सबसे पहले हम इसके चारों साइड के लुक को देखते हैं कि ये हमारा 2023 का फेसलिफ्ट Varient है और इसमें क्या चेंजेज है, क्या नया है, इन सभी चीज़ों पे हम लोग एक बार देखेंगे। और सबसे पहले मैं इसका चारों साइड से आपको आप ये व्यू देख पा रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं की से। तो इसमें आपको फोल्डेबल की रहता है, फ्लिप की, जिसमें यहाँ से आप की को ओपन कर सकते हैं, जिसमें लॉक, अनलॉक और ये बूट ऑफ ओपन का स्विच दिया हुआ है। ये गाड़ी आपको सर आ, इसके तीन वेरिएंट्स स्पोर्ट्स में मिल जाते हैं आपको। पहले तो मैनुअल ट्रांसमिशन में आता है, दूसरा स्पोर्ट्स डुअल टोन में, तीसरा आपको स्पोर्ट्स ऑटो मैनुअल ट्रांसमिशन, और फिर आपको यहाँ पे सीएनजी का भी ऑप्शन मिलता है। तो सबसे पहले मैं इसके फ्रंट ग्रिल की बात कर लूँ तो ग्रिल जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे फ्रंट लुक जो है बिल्कुल ही ब्लैक रेडिएटर ग्रिल आपको मिलता है ग्लॉसी फिनिश में, और जस्ट उसके बगल में आपको यहाँ पे बिल्कुल नया सा डीआरएल कंपनी में यहाँ पे आपको इंसर्ट किया है, जो काफ़ी अच्छा लगता है। इस Varient में किस, किसी भी तरह का आपको फॉग लैम्प फ्रेंड्स नहीं मिलता है। और यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर्स और पहली बार स्पोर्ट्स Varient में आपको हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स यहाँ पे मिल जाता है। और नियोस की बेजिंग भी बिल्कुल चेंज कर दी गई है, सिल्वर फिनिश में आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और ओवरऑल इसका लुक काफ़ी सुंदर लग रहा है। आप मुझे कमेंट्स में भी बता सकते हैं कि आपको नई स्पोर्ट्स का जो लुक है वो कैसा लग रहा है। और मैं बता दूं, ये जो आपका कलर है ये स्पार्क ग्रीन कलर है, जो Hyundai ने इसे बिल्कुल है, ये न्यू कलर है और काफ़ी प्रीमियम ये आ, लग रहा है देखने में, आप देख पा रहे हैं। तो साइड्स प्रोफाइल की मैं बात करूं तो साइड्स में आपको यहाँ पे स्टील स्टाइलिश रिम आता है, पहले इसमें एलॉय व्हील आता था लेकिन अब स्टाइलिश रिम है। फ्रंट में डिस्क ब्रेक, टायर साइज की बात करें तो one seventy five sixty R fifteen के इसमें आपको स्टाइलिश रिम अब मिल जाते हैं। टर्न इंडिकेटर्स लुकिंग ग्लास पे आपको मिल जाता है और ये लुकिंग ग्लास आपका ऑटो फोल्डेबल, ऑटो एडजस्टेबल, आप ड्राइवर सीट्स पे ही बैठ के कर सकते हैं। बॉडी कलर, डोर हैंडल्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं और यहाँ पे आपको Grand i10 Nios की बैजिंग यहाँ पे मिल जाती है हनीकॉम्ब शेप के साथ। और पीछे ड्रम ब्रेक आपको यहाँ पे मिलते हैं, यहाँ कोई डिस्क ब्रेक आपको नहीं मिलता है। और यहाँ पे रियर्स में आपको यहाँ एलईडी टेल लैम्प्स आपको मिलती है जो पहली बार आपको Grand i10 Nios में अवेलेबल है। और ये जो आप यहाँ पे देख रहे हैं जो आपको कनेक्टिंग टेल लैम्प की तरह दिखता है, लेकिन ये डिजाइनिंग कनेक्टिंग टेल लैम्प है, यहाँ पे कोई कनेक्टिंग टेल लैम्प नहीं है। हाई माउंट स्टॉप लैम्प यहाँ पे है और यहाँ पे आपको rear defogger, Grand i10 Nios की बेजिंग यहाँ देख रहे हैं, Grand i10, और बीच में आपको मिडिल में नियोस की बेजिंग, Grand i10 Hyundai का लोगो और लोगो के ठीक ऊपर आपको ग्रैंड रियर कैमरा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और यहाँ पे वेरिएंट्स का स्पोर्ट्स की बेजिंग आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। उसके नीचे यहाँ पे आपको नंबर प्लेट्स के जगह में लैंप लगे हुए हैं और ये ब्लैक कलर की एक स्किड प्लेट की तरह आपको दिख रही होगी और ये नीचे का लुक आप यहाँ से देख पा रहे होंगे। जस्ट उसके ऊपर आपको दो रिवर्स पार्किंग सेंसर यहाँ पे अवेलेबल हैं। और एक बार मैं इसके रूफ को देख लूँ तो यहाँ पे आपको shark fin antenna, roof rails जो ब्लैक कलर्स में है, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और अब हम लोग इसके डिक्की बूट्स स्पेस को देख लेते हैं। Grand i10 Nios Sportz में आपको रियर पार्सल ट्रे अवेलेबल है फ्रेंड्स। और बूट्स में आपको बूट लैम्प्स भी अवेलेबल हैं। और यहाँ पे स्टेपनी व्हील्स जो स्टील रिम है, यहाँ पे कोई एलॉय व्हील्स नहीं आता है। और काफ़ी अच्छा स्पेस है, स्पेस में कोई कमी नहीं है, जो एक हैचबैक कार में होनी चाहिए वो सारे स्पेस हैं इसमें।
और साइड का प्रोफाइल ये आपको दिख रहा है काफ़ी शानदार। अब मैं रियर सीट्स के तरफ आता हूँ। सबसे पहले रियर डोर की बात कर लें तो रियर डोर आपको डुअल टोन कलर्स में दिखाई दे रहे हैं और रियर डोर पे आपको जो विंडो है उसके स्विच यहाँ अवेलेबल्स हैं और रियर डोर हैंडल्स आपको क्रोम कलर में आता है, काफ़ी सुंदर। और इस तरह की आपकी रियर्स की डिजाइनिंग है। काफ़ी स्पेसियस गाड़ी है और यहाँ ऊपर आपको ग्रेव हैंडल्स मिल जाते हैं दोनों साइड्स। बीच में आपको यहाँ पे केबिन लैंप मिल जाता है। पीछे के तरफ rear AC vents and 12 volts का चार्जिंग सॉकेट्स अवेलेबल है। यहाँ पे किसी भी तरह का आपको सीट्स में हैंड रेस्ट वगैरह नहीं मिलता है। और पीछे की तरफ जो सीट्स है यहाँ पे आ, किसी तरह का कोई एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं है। यहाँ पे कंपनी फिटेड हेडरेस्ट है। और अब मैं फ्रंट में जा कर के देखता हूँ क्या क्या अपडेटेड है। चलिए ड्राइवर गेट पे हम लोग जा कर के देखें तो ड्राइवर गेट्स में यहाँ पे सारे पावर विंडो के स्विचेज हैं। ड्राइवर गेट पे जो पावर विंडो है ये ऑटो डाउन है, वन टच। और जो आपके साइड मिरर्स हैं उसके स्विच यहीं पे हैं जो आपकी इलेक्ट्रिक फोल्डेबल हैं और इलेक्ट्रिक आप एडजस्ट यहाँ से ही कर सकते हैं। ड्राइवर जो सीट्स है ये आपके हाइट एडजस्टेबल हैं, ये काफ़ी अच्छा फीचर्स है। और हाइट एडजस्टेबल यहाँ से रिक्लाइन भी कर सकते हैं आप। और यहाँ पे साइड में आपको लाइट्स आप कम ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और इसके बगल में ट्रैक्शन कंट्रोल है जो काफ़ी अच्छा फीचर्स है, फर्स्ट टाइम इस गाड़ी में आपको मिल रहा है। मैं गाड़ी के अंदर बैठ जाता हूँ, फिर इसके और फीचर्स के बारे में डिस्कस करता हूँ। फ्रेंड्स, इसके स्टीयरिंग में आपको आ, बहुत सारे फीचर्स Hyundai ने ऑफर किए हैं, जिसमें कि ये आपके एमआईडी स्क्रीन पे क्या चल रहा है उसके सारे सेटिंग्स वगैरह आप यहीं से कंट्रोल कर सकते हैं।
जिसमें कि आपके एमआईडी स्क्रीन में फ्यूल इकोनॉमी के सारे इंफॉर्मेशन, एवरेज वगैरह ये सारा चीज़ आप यहाँ से देख पा रहे हैं। और फर्स्ट टाइम आपके आ, इस वेरिएंट्स में T T T P M S यानी टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। किस टायर में कितनी एयर प्रेशर है वो भी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं फ्रेंड्स, और यहाँ से सेटिंग्स वगैरह भी आप यहाँ से देख सकते हैं। और ये जो आपका एमआईडी स्क्रीन आप फ्रेंड्स देख रहे हैं, ये आ, आपको सेम ऐसा Creta में भी मिलता है। तो Creta वाली एमआईडी स्क्रीन आप समझ सकते हैं कि आपको भी Grand i10 Nios के स्पोर्ट्स वेरिएंट्स में मिल रहा है, जो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है। और स्टीयरिंग पे आपको यहाँ पे आपको क्रूज़ कंट्रोल्स के भी ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिसे आप यहाँ से सेट कर सकते हैं और स्पीड यहीं से बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं और कैंसिल भी कर सकते हैं। और जो बाई तरफ स्टीयरिंग पे है, ये आपके फ़ोन कॉल रिसीव करना, डिस्कनेक्ट करना, वॉल्यूम बढ़ाना घटाना, वॉइस कमांड्स के भी स्विच यहाँ पे मिल जाते हैं, मोड्स आप यहाँ से म्यूजिक वगैरह का चेंज कर सकते हैं। और इसके अलावा जो है कि आप यहाँ से आ, सारा इंफॉर्मेशन यूज कर सकते हैं। और काफ़ी सुंदर यहाँ पे गाड़ी में क्या फ्यूल है, क्या एवरेज है, ये सारा चीज़ आप एमआईडी स्क्रीन पे चेकआउट कर सकते हैं फ्रेंड्स। अब मैं बात कर लेता हूँ इसके डिस्प्ले की। तो इसमें आ, आठ इंच का टच स्क्रीन डिस्प्ले लगा हुआ है, जो आपके एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले दोनों को सपोर्ट करती है और काफ़ी रिस्पॉन्सिव टच स्क्रीन आपको यहाँ पे मिल जाता है। और इसमें एक कमाल की फीचर्स फ्रेंड्स ये है कि आ, अगर आप गाड़ी चला रहे हैं, ड्राइविंग कर रहे हैं, आप आपकी इच्छा हो रही है कि मुझे पीछे वाला कैमरा जो है वो ऑन करना है और वो मुझे विजिबल देखना है, तो यहाँ पे आप डी आर वी एम का जो आ, देख रहे हैं आ, इंडिकेटर इंडिकेशन, तो इसे आप प्रेस कर दें तो रियर कैमरा आपकी यहाँ से ऑन हो जाएगी और पीछे आप रनिंग गाड़ी में भी पीछे का व्यू आप यहाँ से देख सकते हैं। ये फ्रेंड्स आप देखें और काफ़ी अच्छी आपको व्यू पीछे की दिख जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर्स इस गाड़ी में है, जो इस गाड़ी को वैल्यू फॉर मनी बता, बता बनाती है। और वैल्यू फॉर मनी तो ये गाड़ी है ही ऑलरेडी, सबसे डिमांडेबल गाड़ी है। और यहाँ पे आपको एसी के सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ से एसी की, इसमें आपको एसी जो मिल रहा है वो ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल मिल रहा है, जहाँ से एसी के वेंट्स के स्पीड को आप बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। और इस साइड जो है आप यहाँ से टेम्परेचर अप डाउन कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो ऑटो मोड में भी कर सकते हैं।
तो इस तरह से आप इसे यूज कर सकते हैं, आप चाहें तो ऑफ कर सकते हैं, रियर फ्रंट ये सारे फीचर्स हैं। जस्ट उसके जस्ट नीचे आपको तीन तरह के यहाँ पे तीन स्विचेज मिल रहे हैं। यहाँ पे आपको फास्ट मोबाइल चार्जिंग, बारह वोल्ट के चार्जिंग सॉकेट और यूएसबी का कनेक्शन मिल रहा है। यहाँ पे ये, ये स्पेस आपको मिल जाता है मोबाइल फ़ोन रखने के लिए। और यहाँ पे आपको ये बड़े यहाँ पे ग्लव बॉक्स मिलता है। यहाँ पे कोई कूलिंग ग्लव बॉक्स नहीं है, नॉर्मल ग्लव बॉक्स है, लेकिन स्पेस काफ़ी है, काफ़ी सारे चीज़ें आप यहाँ से रख सकते हैं। ग्लव बॉक्स के ऊपर एक आपको यहाँ पे स्पेस मिलता है और ये स्पेस बहुत ही आपका काम करता है, क्योंकि मोबाइल फ़ोन्स वगैरह आप यहाँ से रख सकते हैं। और यहाँ पे आपको फाइव और प्लस एक रिवर्स गियर, तो सिक्स स्पीड, ये मैनुअल ट्रांसमिशन है। और मैं आपको इसके बाद का फीचर्स दिखाता हूँ। को ड्राइवर साइड में यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर्स भी मिल जाती है, ड्राइवर साइड तो ये अवेलेबल नहीं है, देना चाहिए कंपनी को। और फ्रेंड्स, सबसे अच्छा फीचर्स क्या है ना कि स्पोर्ट्स को वैल्यू फॉर मनी बना रही है कि अब आपके एम्बियंट्स लाइट्स जो है कि जो आपका आपके कैबिन के नीचे जो है ड्राइवर के पास यहाँ पे अवेलेबल है, जो काफ़ी इसकी लाइट्स सुंदर लगती है देखने में। और स्टीयरिंग पे फ्रेंड्स यहाँ पे एक एयरबैग यहाँ हो गया, और ये डैशबोर्ड जो आपको हनीकॉम्ब शेप में है उसके सामने एक एयरबैग, दो एयरबैग, और स्पोर्ट्स में आपको फोर एयरबैग मिलते हैं, दो साइड्स में आपको एयरबैग इसमें मिल जाते हैं सेफ्टी में। फ्रेंड्स अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके इंजन ऑप्शंस की। तो इसमें आपको 1.2 लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड कापा इंजन मिलता है, जो 83 पीएस की पावर और 114 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है और काफ़ी नेट एंड क्लीन है इसका इंजन। और इसकी माइलेज की अगर मैं बात करूं तो आपको ये गाड़ी जो है कि सिटी में माइलेज इसकी तेरह से पंद्रह मिलेगी, और जब आप इसे हाईवे ड्राइव करेंगे तो हाईवे में इससे आपको माइलेज जो है कि eighteen nineteen twenty kilometre per hours की इससे मिल जाती है। सेफ्टी फीचर्स की बात कर लें तो इसमें आपको अब मिल रहे हैं four airbag, A B S, E B D जो पहले से आ रहा है, उसके अलावा electronic stability program, high speed alarm systems, auto sensing door lock, unlock, seat belts, ये सारे फीचर्स आपको इस गाड़ी में अवेलेबल्स हैं। और कैसा लगा आपको हमारा वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट्स करके, और अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़रूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देंगे। Thank you friends.